दोस्तों, ये वीडियो उन लोगों के लिए काफ़ी ज़्यादा इम्पोर्टेंट है जो लोग हिंदी और अंग्रेजी एक साथ टाइपिंग करते हैं। आप में से काफ़ी सारे लोग ऐसे होंगे जिन्हें एम एस वर्ड में डॉक्यूमेंट बनाते वक्त हिंदी भी टाइपिंग करनी पड़ती होगी और साथ में इंग्लिश भी टाइपिंग करनी पड़ती होगी। और जब आप हिंदी टाइपिंग करते हैं तो हिंदी का फ़ॉन्ट सेलेक्ट करते हैं, इसके बाद हिंदी का टाइपिंग करते हैं और जब आपको इंग्लिश टाइपिंग की ज़रूरत पड़ती है तो इंग्लिश का फ़ॉन्ट सेलेक्ट करने के बाद आप इंग्लिश टाइपिंग करते हैं। लेकिन ऐसा करने की कोई भी ज़रूरत नहीं है। इस वीडियो के अंदर मैं आपको एक ऐसा ट्रिक बताने वाला हूँ जिस ट्रिक का इस्तेमाल करके केवल आप जो है एक शॉर्टकट से, सिर्फ एक शॉर्टकट से ही आप हिंदी भी टाइपिंग कर पाओगे और केवल एक शॉर्टकट से ही आप जो है अंग्रेजी भी टाइपिंग कर पाओगे। तो ये वीडियो आपके लिए काफ़ी ज़्यादा इंपॉर्टेंट है, आप इस वीडियो को पूरा ध्यान से देखिएगा। हेलो दोस्तों, मेरा नाम है गुलाब और आप देख रहे हैं Gulab Guru computer smart class. Video पसंद आएगा तो लाइक, शेयर और सब्सक्राइब तो आप ज़रूर करिएगा। देखिए दोस्तों, अगर आपको एम एस वर्ड में हिंदी के साथ इंग्लिश भी टाइपिंग करने की ज़रूरत पड़ती है तो आप में से काफ़ी सारे लोग इस तरीके से टाइपिंग करते हैं कि सबसे पहले जो है यहाँ से हिंदी का कोई भी एक फ़ॉन्ट सेलेक्ट कर लेते हैं और यहाँ से जो है साइज़ को सेलेक्ट कर लेते हैं और इसके बाद जो है हिंदी टाइपिंग शुरू करते हैं। जैसे कि मैं यहाँ पर लिखता हूँ, हेलो दोस्तों, आपका स्वागत है। इतना लिखने के बाद अगर आपको इसके बाद इंग्लिश के शब्द लिखने हैं तो आप लोग क्या काम करेंगे, यहाँ से जो है इंग्लिश का फ़ॉन्ट सेलेक्ट करेंगे और यहाँ से जो है साइज़ को थोड़ा कम करेंगे और इसके बाद जो है जो भी इंग्लिश में आपको लिखना होगा आप इस तरीके से इंग्लिश में लिखोगे। इसके बाद अगर आपको दोबारा से जो है हिंदी में लिखने की ज़रूरत पड़ी तो आप दोबारा से यहाँ पर क्लिक करोगे और दोबारा से यहाँ से हिंदी का फ़ॉन्ट सेलेक्ट करोगे और इसके बाद जो है आप यहाँ पर जो है हिंदी में लिखोगे। हिंदी लिखने के बाद अगर आपको कहीं पर दोबारा से अंग्रेजी लिखने की ज़रूरत पड़ी तो आप दोबारा से क्या काम करते हो, यहाँ पर क्लिक करके इसके बाद जो है यहाँ से कोई इंग्लिश का फ़ॉन्ट सेलेक्ट करते हो, दोबारा से यहाँ पर जो है साइज़ को चेंज करते हो और इसके बाद जो है आप यहाँ पर कुछ भी लिखना हो इंग्लिश में, जैसे मैं स्मार्ट ही लिख देता हूँ, स्मार्ट क्लास, तो इस तरीके से आप इंग्लिश में लिखते हो। यानी कि बीच बीच में अगर आपको हिंदी में टाइपिंग करनी है और बीच बीच में आपको इंग्लिश में टाइपिंग करनी है तो आपको जो है बार बार यहाँ से फ़ॉन्ट को चेंज करना पड़ता है, साइज़ को चेंज करना पड़ता है। लेकिन इस वीडियो को देखने के बाद आपको इस समस्या से हमेशा के लिए छुटकारा मिलने वाला है। यहाँ पर जो है हम एक शॉर्टकट क्रिएट करने वाले हैं, जिस शॉर्टकट का इस्तेमाल करके केवल उसी शॉर्टकट को प्रेस करते ही ऑटोमेटिक यहाँ पर चेंज हो जाएगा और जो भी आप लिखना चाहो आराम से लिख सकते हो। तो यहाँ पर जो है सबसे पहले मैं जो है इसे डिलीट कर देता हूँ। डिलीट करने के बाद सबसे पहले आपको क्या काम करना है, यहाँ पर ऑफिस बटन पे क्लिक करना है। ऑफिस बटन पे क्लिक करने के बाद यहाँ पर आपको एक ऑप्शन दिखाई देगा वर्ड ऑप्शन, आपको इस पर क्लिक करना है। और इसके बाद ये जो विंडो आई है वर्ड ऑप्शन की, इसके अंदर आपको एक ऑप्शन दिखाई देगा डेवलपर ऑप्शन। ये देखिए show developer tab in the ribbon, ये वाला जो ऑप्शन है आप इसे देख लीजिए, इसी को आपको टिक लगाना है और यहाँ पर ओके करना है। ऐसा करते ही ये जो आपके टैब है इसमें जो है डेवलपर टैब जो है ओपन हो जाएगा, आप ये देख सकते हो। इसके बाद आपको क्या काम करना है, डेवलपर टैब पर क्लिक कर देना है। डेवलपर टैब को ओपन करने के बाद यहाँ पर आपको मैक्रोज वाले सेक्शन के अंदर आपको रिकॉर्ड मैक्रोज का एक ऑप्शन दिखाई देगा, आपको उस पर क्लिक करना है।
और जैसे ही आप उस पर क्लिक करोगे तो इसके बाद जो है रिकॉर्ड मैक्रोज का इस तरीके से विंडो आएगी और इसके अंदर आपको कीबोर्ड पर क्लिक करना है। कीबोर्ड पर क्लिक करने के बाद जो है अब यहाँ पर आपको एक शॉर्टकट प्रेस करना है, जिस शॉर्टकट से आप जो है यहाँ पर फॉन्ट को चेंज करना चाहते हो। तो यहाँ पर मैं जो है कंट्रोल वन प्रेस कर देता हूँ और ये जो मैंने वन प्रेस किया है ना, ये नंबर लॉक का वन है। नंबर लॉक का वन का मतलब कि जो हमारे कीबोर्ड में राइट साइड में नंबर कीज है उसका वन वाला कीज है, ये आपको ध्यान देना है। जैसा कि आप स्क्रीन पर भी देख सकते हो, कंट्रोल के साथ नंबर वाला वन मैं दबाऊंगा, नंबर लॉक वाला वन की, तो ये जो है काम करना शुरू कर देगा। ये शॉर्टकट बनाने के बाद आपको जो है असाइन पर क्लिक कर देना है। असाइन पर क्लिक करना बिल्कुल भी ना भूले, इतना आपको ध्यान देना है। असाइन पर क्लिक करिए और इसके बाद जो है क्लोज कर दीजिए। इतना करते ही आपका माउस पॉइंटर देखिए वहाँ पर एक कैसेट जैसा बन जाएगा। अब आपको क्या काम करना है कि होम टैब पर क्लिक करना है। होम टैब पर क्लिक करने के बाद यहाँ से कोई एक लैंग्वेज चूज कर लेनी है, यानी जिस भी लैंग्वेज में आप टाइपिंग करना चाहते हो इंग्लिश में वो स्टाइल चूज कर लेना है। जैसे मैं इंग्लिश का चूज कर लेता हूँ और इसका साइज जो है मैं यहाँ पर फोर्टीन कर लेता हूँ, चौदह, ठीक है। इतना करने के बाद आपको जो है डेवलपर टैब पर क्लिक करना है और यहाँ पर स्टॉप रिकॉर्डिंग का ऑप्शन है, इस पर क्लिक कर देना है। एक काम आपका हो गया है, वो हमने इंग्लिश फॉन्ट के लिए उस शॉर्टकट को सेट कर दिया है। अब आपको क्या काम करना है, दोबारा से डेवलपर टैब पर क्लिक करना है और दोबारा से रिकॉर्ड मैक्रोज पर क्लिक करना है। कीबोर्ड पर दोबारा से क्लिक करना है और यहाँ पर जो है एक नई शॉर्टकट बनानी है और इस बार जो है हम कंट्रोल टू बना लेते हैं, ठीक है। नम ब्लॉक वाला टू प्रेस करेंगे और कंट्रोल के साथ तो ये शॉर्टकट काम करेगा और यहाँ पर असाइन पर क्लिक करेंगे और यहाँ पर क्लोज पर क्लिक करेंगे, दोबारा से ये कैसेट जैसा बन जाएगा। अब दोबारा से आपको होम टैब पर क्लिक करना है और यहाँ से अब जो है आपको हिंदी वाली लैंग्वेज सेलेक्ट कर लेनी है। मैं यहाँ जो है कृतिदेव का टेन फॉन्ट इस्तेमाल कर रहा हूँ, आप दूसरा भी इस्तेमाल कर सकते हो, काफ़ी सारे नीचे की साइड में दिए रहते हैं, आप जो भी इस्तेमाल करोगे उसको इस्तेमाल कर सकते हो। तो हम यही कृतिदेव का टेन वाला फॉन्ट इस्तेमाल करते हैं और इसका जो साइज है ना वो हम रख लेते हैं लगभग सोलह के करीब। इतना करने के बाद फिर आपको जो है डेवलपर टैब पर क्लिक करके और मैक्रोज की रिकॉर्डिंग को बंद कर देना है, स्टॉप कर देना है। दो शॉर्टकट हमने ऐड कर दिए हैं। अब बस इतना ही काम आपको करना है और ये काम जो है केवल एक बार करना है, ठीक है। केवल एक बार ही आपको ये काम करना है और आप जब भी एम एस वर्ड में कुछ भी टाइपिंग करोगे ये शॉर्टकट हमेशा काम करेंगे, ठीक है। तो अभी आप यहाँ पर देखिए कौन सा फ़ॉन्ट सेलेक्ट है, हिंदी का फ़ॉन्ट सेलेक्ट है, आप ये देख सकते हो। आप जो है यहाँ पर ध्यान दीजिएगा, मैं कंट्रोल के साथ वन प्रेस करता हूँ तो देखिए जो है इंग्लिश का फ़ॉन्ट सेलेक्ट हो गया है और इसका जो साइज है ना वो भी चौदह हो गया, ठीक है। कंट्रोल के साथ टू प्रेस करता हूँ तो ऑटोमेटिक जो है हिंदी का फ़ॉन्ट सेलेक्ट हो गया है और इसका साइज भी जो हमने सेट किया था वो हो गया है। अब हमें जो भी लिखना है, जैसे मैं यहाँ पर लिखता हूँ स्वागत है आप सभी का, हिंदी लिखने के बाद अगर मुझे अब अंग्रेजी में लिखना है तो हमें यहाँ पर फ़ॉन्ट चेंज करने की ज़रूरत नहीं है, केवल हम वो शॉर्टकट प्रेस करेंगे जो अभी हमने बनाई थी। कंट्रोल के साथ वन प्रेस करेंगे तो ऑटोमेटिक देख सकते हो यहाँ पर इंग्लिश फ़ॉन्ट चेंज हो गया है और साइज भी चेंज हो गया है। अब यहाँ पर हम जो भी इंग्लिश में लिखना चाहते हैं वो आराम से जो है लिख सकते हैं, ठीक है। इस तरीके से लिखने के बाद दोबारा से अगर आपको हिंदी में लिखने की ज़रूरत पड़ गई तो आप जो है कंट्रोल के साथ टू प्रेस कर दीजिए तो हिंदी में चेंज हो जाएगा। इस तरीके से अब आपको जो भी हिंदी में लिखना है तो आप आराम से लिख सकते हो।
यानी कि दोस्तों अब आपको अगर हिंदी में लिखना हो या फिर इंग्लिश में लिखना हो तो आप केवल केवल जो आपने शॉर्टकट बनाया है उसी शॉर्टकट को प्रेस करके यहाँ पर जो है आप इंग्लिश में भी चेंज कर सकते हो और हिंदी में भी चेंज कर सकते हो। इस तरीके से बस वही शॉर्टकट आपको प्रेस करना है और ऑटोमेटिक फ़ॉन्ट और इसका जो है फ़ॉन्ट का स्टाइल और फ़ॉन्ट का साइज चेंज हो जाएगा। आप आराम से टाइपिंग कर सकते हो। मान लीजिए इन फ्यूचर आप इसको जो है डिलीट करना चाहते हो, जो आपने शॉर्टकट बनाए हैं अगर आप उन्हें डिलीट करना चाहते हो, पहले जैसा करना चाहते हो तो कैसे कर पाओगे? उसके लिए आपको डेवलपर टैब पर जाना है और यहाँ पर मैक्रोज वाले पर क्लिक कर देना है और यहाँ पर जो भी आपने मैक्रोज को रिकॉर्ड किया है वो दिखाई देगा। यहाँ पर क्लिक करने के बाद ये देखिए डिलीट का बटन है, आप इस पर क्लिक कर दीजिए। ये आपसे पूछेगा कि आप इसे डिलीट करना चाहते हैं तो यस पर क्लिक कर दोगे तो ये डिलीट हो जाएगा। मैं आपको करके दिखा देता हूँ। ये देखिए पहला हमने डिलीट कर दिया और ये दूसरा हमने डिलीट कर दिया। अब इसे क्लोज कर देंगे तो अब जो शॉर्टकट हमने प्रेस किए थे वो शॉर्टकट अगर आप प्रेस करोगे तो यहाँ पर ये जो फॉन्ट है ना वो चेंज नहीं होगा। तो दोस्तों इस तरीके से एक छोटी सी ट्रिक का इस्तेमाल करके आप जो है ms word में हिंदी और इंग्लिश को केवल एक शॉर्टकट से ही एक साथ टाइपिंग कर सकते हो। उम्मीद करेंगे ये वीडियो आपको ज़रूर पसंद आया होगा। अगर ये वीडियो आपको पसंद आया है तो वीडियो को लाइक करिए, अपने फ्रेंड्स एंड फैमिली को व्हाट्सएप पर, फेसबुक पर इस वीडियो को शेयर कर दीजिएगा ताकि उनका भी फायदा हो सके। और चैनल पर अगर नए हो, अभी तक चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया हो तो सब्सक्राइब भी कर लीजिएगा। मिलेंगे फिर एक नई वीडियो में एक नई जानकारी के साथ, तब तक के लिए जय हिंद, वंदे मातरम।